प्रश्मत में पेश हुआ हुँ एक नए अमेजिंग विलाउग के साथ जी हां गाइस आज हम लोग ऐसे वैसे जगा पे नहीं जाने वाला है आज हम लोग जाने वाल है चारों मच्ची पर जी आंगा यह देख सकते हो हमारे पास वैसी दो भाई के एक यह हम दोनों लोग यहां पर खड़े और वाकी तीन लोग और वहां से आएंगे तो फिर हम लोग निकलेंगे चारों मच्ची के लिए रहा नहीं जाता तडपी ऐसी है निकले आप चारों मच्ची के बारे में क्या कहना चाहिए कि वो कैसा जगा है हम जिम्ही पे फेली बार इस रोड पर आये हैं ठीक है दोस्ते ने कहा है कि बहुत अच्छा जगा है लेकिन हम लोग उने तो नहीं देखा है कहते हैं जादा दूर है लेकिन अभी हम लोग लो पक्के रस्ते में जा रहे हैं बाई लोगों ने कहा है कि यहां पर ये कच्छा भी रस्ता है डेटर्ड दो गंटे का सपर रहे हैं दोस्त हमारे पास मासाद वंजे भी मामद उमर भी है ठीक है हाँ डीसी वहीद भी आए और उस्ताद महमद जान उरुफ बंजी और डीसी हमारे साथ भीदे रही है क्या सीन है वही भाई जान हम लोग चारो मची जा रहे हैं और हमारे पास दिफ्टो कर तोखी रामद मेंगल भी है तो आभी जाइश मोग पहुंच अहां पर रस्ते में एक हुआ है यहां चाहिए यहां इनकल रहा हुए यह दो गैज यहां पर पानी निकलते हैं बढ़े निकलते हैं इह पानी शानी पीलो आगे जाके एक लकडि वाले पाने पर रुके एंगे वहां पर आपना घाना पखाएंगे फिर सोने लेगा हो चारो जाएंगे पिर कन चुबा घिंगे फिर अगै जारी रखेंगे फ्यू मोमेंट्स लेटर तो गाइज जस अभी हम लग चारो मची जोए वो पॉंच चुके है पॉइंट पर दो गंट रेके ड्राइब के बाद तो अभी हम लोग याम पर तो अपना बिरानी शिरानी वो बना रहा है जेक सक्टे हम लोग याम पर अभी हमारे गोश्त अभी पक रहा है यह देखो गाइज तो अभी शिलाव बिरानी वोग बना कर खाएंगे तो फिलाल अम लोग याम पर बैठ गए हैं यह अवारा बिरानी पक चुका है तो ड़ी बहुत आग सेक रहा है यह दिखे है गाइज यह है सुबा का नदारा है यह चेक करो गाइज यह दिखे है हमारे दूसलोग वो जो एक वो अधर है तो अभी मम लोग चलेंगे वो अधर आगे पाइंट की जाने भी रहते हैंगे अगे पाइज मतलम विखे हैं अगे तो अधर मनाज़न आगे वाः वो तो दिलकस्स आगे मनाज़न आगे आप लग देख सकते हैं यह को रची के अनव पर तो एक तरामेज पर तो है कि गाई जम रात को आयते हम लगों ने इन को देखा था इन लोगों के पास चार गाड़ी थै बाकी दो जा रहे हैं गाई हम लोगों ने से पूछाइने हुने का कि हम लोग गुल्शन जोहर कराची से आई आया है यहां पर चारो मच्छी पिकनिक मनाने के लिए हम लग इस भाई को रोटिया पकाने के लिए तो जाके देखते हैं हमार रोटी शोटी पक चुका या फिर नहीं पक चुका है तो उसको उठाते फिर मैन पॉइंट का भी नजारा कराएंगे जिसका आप सभी को बड़ी शुदत से इंतिजार था तो हुआ गाई जी जिसके करो चारो तरफ के पाहाड बीच में नदी और दोनों सावलम पे कजूर के दरफ को वाओ क्या नजारा है श्योंद फोड़ा ढूरब मतलब के पॉंचते हैं फोड़ा आगे का साहिए कि li matter यह भराथ किन गए कि मकाद दिला गश्ता ठोके खाना दिल परा बेरों को लोदार नी गश्ती मना छोए कसी ए दीर पिशे रावरा वो जी वे जी लोग ने वाले वाटरफाल के ऊपर आचुके तो यहां काप लोग नजारा चेक करें यह देखिए गाईज आप जितना चले जाएं चले जाएं मेरे ख्याल से यह एक गंटे का सिर्फ तरिफ यापको यहां से पैदल जाना होगा यह देखिए गाईज अभी बस थोड़ा बचाएं पैदल चलते चलते आपको हर कदम कदम पर असीन मंज़र देखने को मिलता है तो यहां पर आकर ही तो भाइट गए देख बाइज यहां नजारा है कि नीचे इतना अच्छा पानी हो उपर दुस्त बचकर गपे लगा रहा हूं वाव कर देखिए गाईज यह यह देखिए गाईज यह यह पानी का कलर के कीजिए यह कोई भी कलर गरेडिव नहीं है यह देखिए गाईज यह देखिए गाईज यह देखिए मना उस्न मलका नवा शूशा थरा दल दाज तंग बैत ग्रिये पदा मना बादशाय मी सद नो करा मन्दाता जवाव आशर दोश्मा थवै बादशाय तो मलंकी मना जड़दान वैला मडुकिया नमा जड़दान वाई पर वामा तन्वीर जो एव यह दिखाय बना रहा है और साके बाई आप क्या बना रहा है बता उच्छाड़ा अच्छाड़ा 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 यह देखिए गाई बना कर खाएंगे तेर मिलते हैं आप से थोड़ी देर बाद ओल राइट आप सब को इसी कीज का है यह देखिए गाई मैं चैकर जी पानी का कलर चैकरो और वहां से अप्शार चैकरो यह देखिए गाई गाई जाना जारा तो अब यह देख सकते हो मैं बिल्कुली पॉइंट मेरे पीचे है तो अब यह भी मैं जा रहा हूं अदर लगबग मेरे ख्याल से अभी हमारा चाही तायार हो चुका होगा तो अभी मैं जाँगा उदर वो जो है उदर जाएंगे चाही पीने के लिए तो ओगाई यह यह इतना हसीन लोकेशन हो और हाथ में दूद पती कड़क चाही हो वाव जिन्दगी जीने का मज़ा तो इसे ही कहते हैं अभी आप लोग देख सकते हैं हमारा रोटी शोटी खुल चुका है तो अभी हम लोग यहां पर रोटी शोटी खाएंगे फिर इसके गाद हम लोग निक खाना खाकर तो भाई हम लोग निकल चुके अभी हम लोग यहां से आगे जाएंगे तो आगे का नजारा भी आपको दिकाएंगे आगे जो है वो नेक्स्ट लेवल नजारा है भाई तो निकलते हैं आगे चक करो गाईज इसे कहते हैं नजारा फुल बीटिफुल नेक्स्ट लेवल नजारा यह देखे गाईज इस से उपर भी नजारे है बहुत कुछ और हमारे पास अनफॉर्चुनेटली हमारे पास रसी नहीं है भी किनके हम लोग ने रसी लाना भूल गए तो इसलिए मैं अब सभी को उस पार का नजारा नहीं दिखा सकता है इंशाला जिन्दगी रहा तो मैं अब सभी को इस साइट का भी नजारा दिकाऊंगा बस आप लग प्यार देते रहिए सपोर्ट करते रहिए तो वैसे यह चैकर सकते हो माशाला से कितना बीटिफुल नजारा है यहां पर आपको इतिहात से चलना होगा अगर नहीं चला इतिहात से तो यह भी हो सकता है आपको बहुत ज्यादा अच्छा लगा होगा अगर आपको अच्छा लगा तो मेरे इस वीडियो को लाइक एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाज़मी से कर देना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मैं आपके लिए ऐसे निवनी धमाकेदार वीडियो लेकर आता रहूंगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वर में बाई आपके लिए में कर दो दो में लाज़ से कर देना